Hello friends, welcome to my channel GK cafe. देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और बहुत ही अच्छी न्यूज़ बोल सकते हैं, गुड न्यूज़ है जो भी एसएससी की तैयारी कर रहे हैं और जितने मेरे सब्सक्राइबर हैं लगभग 90 परसेंट तो तैयारी एसएससी की कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। हालाँकि किसी को पता भी चल गया होगा मोस्टली स्टूडेंट को, बट मेरी ये थी प्रायोरिटी कि सभी को बताया जाए, कईयों को पता नहीं होगा इसके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहली क्या चीज़ है बता देता हूँ, अपडेट क्या है, एसएससी ने क्या दिया है। अपडेट है कि कोई भी जो एनालिसिस होते हैं एग्ज़ाम के, जो आप यूट्यूब चैनल्स में देखते होंगे, कई लोग रिव्यू करवा देते हैं, तो उसको बिल्कुल तरीके से बैन करवा दिया गया है। मतलब कि एसएससी का नोटिफिकेशन कर दिया एसएससी ने अपने ही अपनी वेबसाइट में कि जो भी स्टूडेंट अपने नंबर्स या अपने मार्क्स को, जिसे कह सकते हैं क्वेश्चंस, जब वो एग्जामिनेशन देकर आता है तो उसको किसी को भी ना बताएँ। जैसा आप सभी को पता होगा, अभी कुछ ही समय पहले की बात है, लगभग लास्ट ईयर बोल सकते हैं हम, आईबी का एग्जामिनेशन हुआ था, तो उसमें भी एक प्रोटोकॉल सेट था कि कोई भी जो यहाँ पर कंडक्ट किए गए हैं एग्जामिनेशन में, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं उसको करेंगे, लीक नहीं किया जाए। और इससे बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। मैं दो तीन चीज़ें आपको बताऊंगा, इससे बहुत बेनिफिट किन बच्चों को होगा। और इसका मैं खुद ही मैंने इसको बहुत ज़्यादा एग्जामिन किया है इस चीज़ को अपने टाइम पे, मेरे इससे भी बहुत चीज़ों पे मार्क्स का इम्पैक्ट पड़ा था, वो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ कि इसको कोई भी रिव्यू नहीं कर पाएगा। जैसा आप देखते होंगे कोई भी एग्जामिनेशन हो रहा है, S S C C H S L का भी देख रहे थे आप, तो बहुत बड़े बड़े टीचर हैं, पूरे 25 क्वेश्चन लेकर आ जाते हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन बोला जाता है उनको, बट एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो डिजिट का ही फ़र्क होता है। और ये मैं खुद बहुत ही आश्चर्य कह सकते हैं जिसको कहने पे कि मैं बिलीव नहीं कर सकता कि बिल्कुल डिट्टो वही क्वेश्चन मैथ्स की कोई भी कैसे बता देता है। क्यों? आप देखेंगे तो बिल्कुल वैसे डिजिट भी होती है ज़्यादातर तो। और ये रीज़न क्या होता है, देखिए, जो जितने बड़े टीचर होते हैं, जो इतने बड़े प्लेटफॉर्म बना रखे हैं इन्होंने यूट्यूब पे, और इससे व्यूज़ आते हैं इनके, तो इनके खुद ही इन्होंने अपने ही स्टाफ में कुछ ऐसे बच्चों के एग्जामिनेशन की करवा देते हैं, फॉर्म फिल करवा देते हैं, वही सारे एग्जामिनेशन के जो होते हैं वो सारे इनको मिल जाते हैं क्वेश्चंस। तो ये बहुत ही अच्छा एक तरीके से कदम कह सकते हैं कि एसएससी ने इसको बिल्कुल तरीके से कहा है, जिस बच्चे ने इसको लीक कराया क्वेश्चंस को, तो उनका एक तरीके से उनके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा और कोई भी आने वाले एग्जामिनेशन में उनको बैठने नहीं दिया जाएगा। बहुत अच्छा डिसीजन है। अब जैसे मैं आपको बताऊं, देखिए इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या पड़ता था हमारे एग्जामिनेशन में। मैं आपको पहले भी मैंने आपको बताया था लास्ट ईयर, कई लोगों ने बोला था कि एसएससी का सीएचएसएल जो 2019 का एग्जामिनेशन हो रहा था कि उसका रिव्यू दे दीजिए, कुछ जीके के क्वेश्चन आया उसको थोड़ा सा लिंक करके बता दीजिए। तो मैंने उस टाइम भी बोला था कि मैं एग्जामिनेशन कंप्लीट होने के बाद ही उन क्वेश्चंस का रिव्यू दूंगा, क्योंकि और इस बार भी आप देखेंगे तो मेरे चैनल पे आप कोई भी रिव्यू नहीं देखेंगे S S C C H S L का कि मैंने ये क्वेश्चन आए हैं ये बताए हैं, कहीं भी नहीं, क्योंकि मैं इसको खुद भी लीगल नहीं मानता और ना अच्छा मानता हूँ। क्योंकि देखिए, जब मैं अपने एग्जामिनेशन की बता रहा हूँ, सीजीएल 2017 का मैंने दिया था, मैं अपना एक आपको एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। 15 से 20 मार्क्स का एक बच्चा गेन कर जाता है जिसकी लास्ट में एग्जामिनेशन होते हैं। और आप सभी जानते होंगे S S C C H S L हो गया, सी जी एल हो गया, इन सभी के एग्जामिनेशन काफ़ी दिन तक चलते हैं, लगभग आप बोले तो 10 दिन 15 दिन एटलीस्ट तो चलते ही हैं। और उस समय 2017 का टाइम था जब मैं आपको बता रहा हूँ सी जी एल का, उसमें पहली बार ही करंट अफेयर को इंट्रोड्यूस किया गया था एस एस सी के एग्जामिनेशन में। ऐसा नहीं है कि पहले नहीं आते थे, बट इस एग्जामिनेशन में ऐसा देखा गया था कि 12 से 13 क्वेश्चन आप देख सकते हैं आज के टाइम पे भी, 17 की बात कर रहा हूँ मैं, 12 से 11 क्वेश्चन 25 में से करंट अफेयर के पूछे गए थे। और नॉर्मली जो भी बच्चे थे जो तैयारी करने गए थे, जिनका पहली बार शिफ्ट पड़ गया था, और मेरा ऐसा ही रहता है बैड लक हमेशा से कि स्टार्टिंग में मेरा एग्जामिनेशन हमेशा पड़ा है। जब भी मैंने लगभग 3 से 4 बार एग्जामिनेशन दिए है एसएससी के, जब भी दिया है स्टार्टिंग में ही पड़ा है मेरा एग्जाम। अब ये मेरे को समझ नहीं आता अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर किस हिसाब से देते हूँ। तो उसमें क्या होता है, जो बच्चा स्टार्टिंग में पहुँच गया उसको इतनी डिफ़िकल्टी होती है, क्योंकि देखिए पैटर्न किसी को पता नहीं। मैं अपना एग्जांपल आपको समझा रहा था कि 2017 के टाइम पे करंट अफेयर इतनी पूछी गई थी। अब जैसे ही हम पहली बार में बैठे, हमारे को पता था कि एसएससी करंट अफेयर पे ज़्यादा वेटेज नहीं देता, फिर भी हम तैयार करके गए थे। पर अगर हमारे को देखा गया तो हम बहुत, हम पे बहुत ही डिफ़िकल्ट हमारे लिए बना था, क्योंकि उस क्वेश्चन पेपर में 12 क्वेश्चन आपके 10 से 11 क्वेश्चन करंट अफेयर के थे। जो, जो भी जो नए बच्चे थे उन्होंने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि यहाँ पर ऐसा पेपर पड़ जाएगा। और उसके बाद अगर हम बात करें तो लगभग वो एग्जामिनेशन लगभग मेरे हिसाब से पंद्रह सोलह दिन तक चला था, जिन्होंने लास्ट में दिए थे। मेरा खुद एक फ्रेंड था, मैं बता रहा हूँ, तो उसका एकदम लास्ट में पड़ा था एग्जामिनेशन, लगभग सेकंड लास्ट शिफ्ट बोल सकते हैं आप। वो बिल्कुल परफेक्ट करके गया था करंट अफेयर, क्योंकि उसको ऑलरेडी पूरा पता चल गया था पैटर्न क्या है, और यहीं से पूरी तरीके से पैटर्न में फ़र्क दिख जाता है। पहली चीज़ तो ये हो जाती है। दूसरी क्या होती है, पैटर्न ऐसा होता है जैसे कि आप सभी को पता होगा नेशनल पार्क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो सारे ऐसे ही देखा जाता है, हर शिफ्ट में वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो बच्चा ज़्यादा मेहनत ना करके उसी तरफ चले जाता है। जैसे कि हिस्ट्री की बात करें, पैटर्न इतना फिक्स रहता है कि जब एक बार पेपर सेट हो जाता है तो उसमें ये दिख रहा होता है कि मेडुअल हिस्ट्री के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो शुरुआत से लेके आखिर तक सारे शिफ्टों में यही होता है, बिल्कुल डिट्टो वही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, कई बार तो रिपीट भी हो जाते हैं। तो उन लोगों को बहुत दिक्कत होती है जो स्टार्टिंग में चले जाते हैं, और एक तरीके से फेयर एग्जाम नहीं होता उन्हें बच्चों के लिए। तो मेरे को तो बहुत अच्छा लगा ये जो ये डिसीजन लिया है एसएससी ने। और मैं आपको पहले ही बोल रहा हूँ, 15 से 20 क्वेश्चन का मार्जिन सेट हो जाता है दो बच्चों के बीच में, जो स्टार्टिंग में सीरियस एस्पिरेंट की बात कर रहा हूँ, जिसने स्टार्टिंग में पेपर दिया और जिसने लास्ट में, जिससे आपको पता है जीके का तो डायरेक्टली लिंक होता है आपके मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन से। और मैथ्स, मैं आपको बता रहा हूँ, मैथ्स में भी ऐसे ही कर रखा है, गगन प्रताप सर आप जानते होंगे, इन्होंने ऐसी चीज़ें कर रखी है जो ये किसी भी टीचर को अच्छा नहीं लगता कि ये आप पूरी शिफ्ट के पहले पेपर उठा के बैठ जाते हैं। जैसे इस दिन पहले दिन का एग्जामिनेशन हुआ है, इस बार का आप सीजीएल का देखिए, 25 के 25 क्वेश्चन लेके बैठ गए, भाई ये करो। अब वो पैटर्न फिक्स होता है, मैथ्स में बता रहा हूँ, मैथ्स में फिक्स पैटर्न होता है कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आप यही करके जाइए, डिट्टो वही मिल जाएगा। कई शिफ्टों में तो डीआई के क्वेश्चन ये बिल्कुल ही सेम देखे गए थे, मतलब पैटर्न फिक्स था कि ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि कैलकुलेशन है कि नहीं, तो बच्चा ऑलरेडी प्रिपेयर होके जाता है, तो उसको ईजिली उसको इन चीज़ों में बहुत प्रॉफिट हो जाता है, जिससे बहुत नेगेटिव फील होता है जो बच्चा स्टार्टिंग में पेपर दे रहा होता है। मैं अपने हिसाब से आपको बता ही रहा हूँ कि मेरे दोस्त में और मेरे में इसी मार्क्स में बहुत फ़र्क आ गया था। जब मैंने 17 का दिया था तो वो करंट अफेयर इतनी अच्छे से प्रिपेयर करके गया, और जब मेरा पहला शिफ्ट पड़ा था उसमें मेरे को बहुत ही उल्टा दिखा था। वो अलग बात है कि मैं करंट अफेयर पहले से अच्छे से रखता था, क्योंकि कई लोगों ने पहले ही बोल दिया था कि टीसीएस का पैटर्न आ गया है तो करंट अफेयर तो बहुत ज़्यादा पूछी जाएगी। तो वो अलग बात है कि आप प्रिपेयर होकर जाते हैं, फिर भी कोई जो लास्ट में चल रहा होता है उसको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है।
तो ये चीज़ें मैंने आपको समझाई और आने वाले एग्जामिनेशन है, जैसे आपके एमटीएस हो गया सीएचएसएल के भी आएंगे, सीजीएल का भी आएगा, सीपीओ आएगा, स्टेनो आएगा, इनके लिए बहुत अच्छे चांसेस रहेंगे। सभी को फेयर चांसेस मिलने चाहिए एग्जामिनेशन में, ये नहीं कि जो स्टार्टिंग में चले गया उसको बहुत डिफिकल्टी महसूस हो और लास्ट वाले को बहुत फ़ायदा हो। तो इसमें कोई भी ऐसा दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ देखा भी जाएगा कि कट ऑफ में ज़्यादा मार्जिन नहीं देखा जाएगा, जैसे लास्ट ईयर आप देखेंगे कि बहुत अंतर फ़र्क पड़ जाता है एक एग्जामिनेशन के टाइम के हिसाब से। तो ओवरऑल यही चीज़ें समझानी थी और मैंने आपको एनालाइज के बारे में बोला है कि एनालाइज में प्रोवाइड कराता नहीं, फिर भी जिन्होंने सीएचएसएल का एग्जामिनेशन दिया है या जिनको मिला है तो मैंने कुछ क्वेश्चन कंपाइलेशन करके दिए थे, मैंने खुद ही जो लोगों ने प्रोवाइड कराए थे एग्जामिनेशन कंडक्ट होने के बाद प्रोवाइड कराए थे, क्योंकि खुद ऑनेस्टी होनी बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि हम खुद लेक्चर दे रहे हैं और दूसरों को हम उस चीज़ को ही गलत कर रहे हैं, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो यही था ओवरऑल, आपको एक अच्छा फीडबैक मिल गया है, बहुत अच्छा उन बच्चों के लिए जिन्होंने आने वाले एग्ज़ाम को देंगे। जो पहले वाले कई बच्चों के एग्जामिनेशन में सिलेक्शन तक रुक गए, मैं आपको खुद के अपने दोस्तों के बता रहा हूँ, कई ऐसे दोस्त हैं जिनका सिलेक्शन इसी कारण रुका, प्री एग्जामिनेशन में बहुत ब्रिलियंट थे। आप इंग्लिश मैथ्स की अगर बात करें तो सीजीएल में उनका बहुत अच्छा मार्क्स रहता था, बट जीके यहीं पे उनको दिक्कत दी जाती थी। जैसे स्टार्टिंग की शिफ्ट मिल गई उनको तो बाद में इतनी दिक्कत हो जाती थी कि स्टार्टिंग की शिफ्ट वाले बेचारे बच्चे जो नहीं कर पाते थे वो लास्ट में उनको जो बच्चे हैं जो एवरेज है वो उनसे ज़्यादा मार्क्स लेकर आ जाते थे, क्योंकि जीके एक ऐसा सब्जेक्ट है उसमें हल्का सा ही पैटर्न अगर आपको पता चल जाता है तो वो बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है आपके एग्जामिनेशन में। तो बस मेरे को इसलिए डिटेल में थोड़ा आपको समझाना था कि इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या पड़ता था, और ये मैं बहुत ही शुरुआत से मैं सोचता था कि इसको कभी चेंज किया जाए, वो हालांकि बहुत लेट हुआ है एसएससी के द्वारा, बट बहुत अच्छा डिसीजन है और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा।